हर्याना के फत्रहबाद में बेटी की मौत को चार महीने बीच जाने के बाद भी आरूपियों की गिरफतारी नहीं हुई तो परिजन लगु सची वाले के बाहर धरने पर बैठ गए परिजनों ने पुलिस की कारेपरनाली पर गंभी आरूप लगाते वे मामले को जान बूज कर लटका आने की बात कही धरने पर बैठे लोगों ने शाषन और प्रशाषन से आरूपियों की जल्द गिरफतारी की मांग की है लगु सची वाले में धरने पर बैठे मृतिका की बेहन ने बताया कि उसकी बेहन की शादी 7 साल पहले रत्या के रहने वाले तरुन से हुई थी आरूप है कि शादी के बात से ही ससुराल पक्ष के लोगों ने उसे दहेज के लिए तंग करने लगे इस दोरान 18 फरवरी को महिला के संदिक परिस्तितियों में मौत हो गई थी आरूप है कि इस मामले में मिर्तका की बेहन के बयान पर आरूपी ससुराल वालों पर दहेज की मांग के चलते आत्महत्या के लिए मजबूरन करने को लेकर मामला दर्ज किया गया था उन्होंने बताया कि चार महीने हो गए पुलिस द्वारा अभी तक आरूपियों की गिरफतारी नहीं की गई है आरूप है कि मामले की जांच करे जांच अधिकारी भी आरूपियों के साथ मिली भगत कर इस मामले पर राजिनामा करने का दवा बना रहे हैं आरूप के आरूपियों की गिरफतारी को लेकर पहले भी पुलिस के उच अधिकारियों से मिल चुके हैं उसने बताया कि उन्हें कहा गया कि विसरा रिपोर्ट आने के बाद आरूपियों की गिरफतारी नहीं हुई कभी थाने तो कभी पुलिस अधिकारियों के चकर काटने पड़ रहे हैं परीजनों ने शासन और प्रशासन से आरूपियों को शिगर गिरफतार करने की मांग की है पुलिस यह वो रही है जी आपका होगे जी ब्यान हम गिरफ्वार कर लेंगे तो कितने टाम से अरूपियों परहार है तो चार चार महींगे से ब्रहार है देखिये जी आज से साथ साल पर लें हमारे परिवार की लड़की पुज्जा का जो शादी जो थी टिबादाना कलोनी जो यह रतिया के इंदर है तरुन नामक जक्ति के साथ हुई थी जो निरंतर शादी के बाद लगातार उसके परिवार के सदस्य है उसकी सास उसकी परिवार में सबसे बड़ी है हमने बेटी की तरह उसको पाल पोस्कर बड़ा किया दुनों बेहनों को और हमने उसकी साथ यहा करी बड़ी खुंशी और मनों के साथ करी प्रणतु उन्होंने एक दिन दी लगी को सुखी रखने का काम नहीं किया कम से कम पचास बार हमारी परिवारिक पंसेट हो जाया करती। रतिया के मोजी जात्री भी उसमें आजाया करते। मना करके, आद जोड़के, पैर जोड़करके, सब तरीके से वप्रपन्स करके हमारी लड़की को दुबारा ले जाया करते। प्रंतु 18-2 की रात को उन्होंने जहर दे करके हमारी लड़की को मालने का काम किया है 19-2 को जब पोस्ट मार्टम के बाद गोपाल जी जो रतिया पीए सिटी के अंदर थानेदार हैं इस मुकदमे के आईयों हैं उन्होंने मुकदमा दर्ज करने का काम किया और लगातार पांच महिने से हमें गुमरा किया जारा है